हे गाइस व्हाट्सअप तो आज की वीडियो में कंपेयर करने वाले हैं Royal Enfield Bullet 350 और bullet 350x ES यानी कि bullet electra को और सिंपल आपकी bullet standard जो आती है, इन दोनों को अच्छे से कंपेयर करेंगे, कौन सी बढ़िया है इन दोनों में से, क्या इनके प्राइजेज हैं, क्या इनके अंदर चेंजेज हैं, सब चीज़ों के बारे में। तो ये तो हमारी बुलेट है जो हमारी ट्रेडिशनल बुलेट है, ये देख लो। आपको कौन सी अच्छी लगती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और अच्छे से मैं अपना ओपिनियन शेयर करूँगा कौन सी बढ़िया है, ठीक है ना। ये देख लो, इस तरफ से भी दिखा देता हूँ आपको। और ये जो है हमारी bullet 350x ES या bullet electra भी कहते हैं इसको, ये देख लो, ये भी ब्लैक कलर है, वो भी ब्लैक कलर है, दोनों बाइकें ब्लैक ही कलर के अंदर हैं। ये देख लो, यहाँ से दिखा देता हूँ आपको फ्रंट से, और बिल्कुल फ्रंट से भी आपको इनकी लुक दिखाता हूँ इस तरफ से भी। ये देख लीजिए, कुछ ऐसी दिखती हैं दोनों एक साथ। तो क्या कुछ इनके अंदर डिफरेंसेस हैं, सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा, कौन सी अच्छी बाइक है, कौन सी आपको लेनी चाहिए, क्या प्राइस है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारी bullet 350 यानी कि स्टैंडर्ड 350 के बारे में। तो ये देख लो, स्टार्ट करते हैं हम प्राइस से। तो जिसका दिल्ली में ऑन रोड प्राइस रखा गया है वो एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये रखा गया है, ठीक है ना। और एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये में आपको जो है bullet 350 मिलती है दिल्ली में। इसके अंदर बस कुछ ज़्यादा नहीं है, सिंपल रेट्रो बाइक है ये। वही इसके अंदर इंजन आता है सेम 350 सीसी का जो आपको उस दूसरी बाइक में देखने को मिलता है, जो कि आपको 19.1 bhp की पावर निकाल के देगा और 28 Nm का टॉर्क, 346 सीसी का इंजन है ये। क्रैंक जो है वो bullet standard में यहाँ पे हैवी मिलती है आपको, यानी कि साउंड जो है, आप अगर आप साउंड के दीवाने हो तो आपको bullet 350 में साउंड इलेक्ट्रा के मुकाबले ज़्यादा बढ़िया देखने को मिलेगी। 13.5 लीटर का इसके अंदर टैंक आता है और जिसकी रिजर्व कैपेसिटी जो है वो 2.5 लीटर है। रेंज लगभग आपको 500 किलोमीटर की दे देती है बाइक एक बार टैंक फुल कराने के बाद। माइलेज भी अच्छा है 35 टू 40 के बीच में, और बिल्कुल लो मेंटेनेंस बाइक है ये, ठीक है ना। सिंगल चैनल ABS के साथ आती है, सिंगल डिस्क ब्रेक आता है इसमें फ्रंट में, जिसका साइज़ जो है 280 mm है। रियर में जो है इसमें ड्रम ब्रेक आता है जिसका साइज़ जो है 153 mm है। दोनों ही 19 इंच के टायर आते हैं फ्रंट और रियर में, और दोनों ही टायरों का साइज़ जो है 3.25 इंटू नाइनटीन है। दोनों ट्यूब टाइप टायर आते हैं इसके अंदर। फ्रंट में जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आते हैं, 35 mm का जो फ्रॉक है इनका जो आते हैं, 130 mm ट्रैवल है, ठीक है। जो 35 mm फ्रॉक्स आते हैं ना वही वाले आते हैं फ्रंट में। और जो रियर में है वो twin shock absorber with 5 step adjustable आते हैं, जो कि 80 mm ट्रैवल है इनका। बाइक का जो वेट है वो 186 kg है, लेंथ जो है 2170 mm है, विड्थ जो है 810 mm है, हाइट जो है 1120 mm, व्हील बेस जो है 1395 mm, ग्राउंड क्लियरेंस 135 mm, सीट हाइट जो है 800 mm की आपको देखने को मिलती है। 3 साल या 3000 किलोमीटर की आपको जो है वारंटी देखने को मिलती है बाइक के ऊपर।
फ्यूल इंडिकेशन आता है, फ्यूल मीटर इसके अंदर नहीं आता है आपको, ठीक है। बी एस सिक्स है बाइक, फ्यूल इंजेक्टर के साथ आती है। Bullet 350 बाइक सबसे बढ़िया बाइक है बुलेट सीरीज़ का और सबसे ज़्यादा बिकने वाला बाइक है बुलेट सीरीज़ में, ठीक है। Bullet X, bullet three fifty X लगा लो या ई एक्स जो है ये ई एस लगा लो आप, एक्स ई एस, इन तीनों बाइकों में सबसे ज़्यादा आपकी स्टैंडर्ड ही बिकती है। इसको स्टैंडर्ड ही बोलते हैं क्योंकि इसका जो होलोग्राम है ना थ्री डी में टैंक के ऊपर जो आप देख रहे हो, हैंड पेंटेड लाइन जो है और जो थ्री डी में ही इसके जो साइड बॉक्सेस हैं इनके ऊपर भी आता है, तो ये इस बाइक को थोड़ा यूनिक बनाते हैं, ठीक है। इसके अंदर इंजन भी आपको देख रहे हो क्रोम में ही देखने को मिलता है, जो इस बाइक की लुक को और भी ज़्यादा एनहेंस करता है। और जो इसके स्पोक्स हैं वो भी क्रोम में ही है, तो काफ़ी क्रोम एलिमेंट्स का इसके अंदर आपको यूज़ देखने को मिलता है। और बाइक काफ़ी बढ़िया बनाई है कंपनी ने। इसके अंदर सिंगल ही कलर आता है, कोई और कलर आता नहीं है, ठीक है। और कह रहे थे भाई कलर जो है इसके अंदर अभी कंपनी वो भी इंट्रोड्यूस करेगी, जो एक ग्रीन ग्रीन कलर था वो भी आया था बीच में, फिर भाई अभी आजकल आ नहीं रहा, पता नहीं क्यों नहीं आ रहा वो। लेकिन इस फ़िलहाल तो यही मिल रहा है आपको कलर जो आप देख रहे हो आपके सामने, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इलेक्ट्रा के बारे में। तो ये है आपकी Bullet 350 electra. इसका जो ऑन रोड प्राइस रखा है वो रखा गया है एक लाख पिचासी हज़ार रुपये, one lakh eighty five thousand rupees इसका जो है कंपनी ने ऑन रोड प्राइस रखा है, ओके, जो कि बुलेट से लगभग दस हज़ार रुपये महंगा है। इसमें भी आपको जो है सेम इंजन देखने को मिलता है जो बुलेट के अंदर आपको देखने को मिलता है, सिर्फ इसके अंदर आपको जो है सेल्फ स्टार्ट देखने को मिलता है। और, और जो बुलेट में बात रह गई थी वो ये थी कि जो आपकी स्टैंडर्ड है ना उसके अंदर आपको ओनली किक स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, कोई सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता। अगर आपको सेल्फ स्टार्ट भी चाहिए तो आपको bullet three fifty X E S लेनी पड़ेगी, ठीक है। इसके अंदर आपको किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट दोनों देखने को मिलता है। और इसकी भाई वो बाइक की थोड़ी पॉपुलैरिटी आजकल बढ़ गई है जब से classic 350 बंद हुई है पहले वाली, तो लोग इसको थोड़ा प्रेफर कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर आपको किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट दोनों देखने को मिलता है और अच्छा ऑप्शन है मार्केट में फ़िलहाल के हिसाब से, ठीक है। जैसा आपने उस बाइक में देखा था उसके जो इंडिकेटर थे, इंडिकेटर्स वगैरह वो भी जो है क्रोम में थे, लेकिन इसके आप जैसे कि देख रहे हो ब्लैक में ही है और ऑरेंज में है, ठीक है, मैट में है और ऑरेंज है, वो क्रोम में थे और जो है ट्रांसपेरेंट थे। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा डिफरेंस है। इंजन भी इसमें आपको ब्लैक कलर का देखने को मिलता है और स्पोक रिम्स भी जो है वो भी ब्लैक कलर के देखने को मिलते हैं इसके अंदर। तो बस यही डिफरेंस है, ज़्यादा और तो कुछ डिफरेंस नहीं है। क्रैंक जो है इसकी थोड़ी हल्की है उससे, क्लासिक वाली क्रैंक आती है इसमें साढ़े आठ किलो के करीब होती है वो, और बुलेट में जो है वो दस किलो क्रैंक आती है। तो साउंड जो है बुलेट की थोड़ी हैवी बनती है, ठीक है। प्राइस मैंने आपको बता दिया, इसका जो है दस हज़ार रुपये ज़्यादा है इसका प्राइस दिल्ली में ऑन रोड इसका एक लाख पचासी हज़ार रुपये है bullet three fifty X E S का, और जो आपकी स्टैंडर्ड है उसका जो है एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये है, one lakh seventy five thousand. Same engine देखने को मिलता है इसके अंदर, मैंने जैसे आपको बताया थ्री फोर्टी सिक्स सी का जो कि nineteen point one B H P की पावर निकाल के देता है और ट्वेंटी एट एन एम का टॉर्क निकाल के देता है। बी एस सिक्स इंजन है, इसके अंदर भी आपको फ्यूल इंजेक्शन नहीं देखने को मिलता है। थर्टीन पॉइंट फाइव लीटर का सेम टैंक है, टू पॉइंट फाइव लीटर का रिजर्व है जो कि आपको फोर्टी के लगभग माइलेज दे देगा, थर्टी फाइव टू फोर्टी के, ठीक है।
ये भी सिंगल चैनल ए भी इसके साथ आती है। इसमें भी आपको एक ही डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है टू एटी एम एम का जो है, और रियर वाला one fifty three M M का ड्रम ब्रेक आता है। सेम साइज़ के टायर आते हैं इसमें फ्रंट और रियर बुलेट की तरह नाइनटीन इंचज़ के, जिनका साइज़ सेम है, ट्यूब टाइप टायर है, ठीक है। और सेम सस्पेंशन आते हैं फ्रंट और रियर में, कोई चेंज नहीं जो उसके अंदर आ रहे थे। इसका वेट थोड़ा सा उससे ज़्यादा है, इसके अंदर आपको वन नाइन्टी वन के जी का वेट देखने को मिलता है। बाकी जो इसकी length, width, height, wheel base, ground clearance, seat height सब कुछ बुलेट वाली है, सेम, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। वारंटी भी इसके अंदर सेम मिलती है आपको जो बुलेट में मिलती थी, सब कुछ सेम है इसका, ठीक है। सिर्फ इसके अंदर आपको इलेक्ट्रिक स्टार्ट देखने को मिलता है और थोड़ा सा इसका लुक डिफरेंट है उससे, मतलब कलर वगैरह, जैसे इसके अंदर मैट कलर आपको अच्छे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, पाँच छः कलर आप इसके अंदर ले सकते हो, तो कलर का आपको इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। जिसमें इस आपका जेट ब्लैक जो आप एक कलर देख लो ये वाला, वो रॉयल ब्लू आता है, एक रीगल रेड कलर आता है और एक बुलेट सिल्वर कलर में आती है, वो एक्स ई एस में आती है। इसमें तीन ही कलर आपको देखने को मिलते हैं, एक तो रीगल रेड हो गया और एक रॉयल ब्लू और एक जेट ब्लैक जो आप देख रहे हो, ठीक है। तो इसमें तीन कलर देखने को मिलते हैं, बुलेट में सिर्फ आपको एक ही कलर देखने को मिलता है, स्टैंडर्ड जो आता है वही वाला, ठीक है। Kick kick start, bullet kick start में आता है, यू सी ई इंजन आता है इनके अंदर, पुराने वाला ही, जो क्लासिक में अब नया इंजन आ गया है। तो अगर आप भाई प्योर बुलेट रेट्रो फील लेना चाहते हो तो ये बाइक बहुत अच्छी ऑप्शन है फ़िलहाल। आप दोनों में से कोई बाइक कंसिडर कर सकते हो। अगर आपका बगैर किक किक से ही काम चल जाएगा तो आप स्टैंडर्ड लो, और अगर आपको भाई सेल्फ स्टार्ट भी चाहिए साथ में तो आप bullet three fifty X E S की तरफ जा सकते हो। दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा दे के उसमें आपको जो है सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी सेल्फ स्टार्ट के अलावा कोई फीचर कोई फालतू नहीं आता उसके अंदर, बस यही है कि उसके अंदर इंजन वगैरह आपको ब्लैक देखने को मिल जाता है और एक दो कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। बाकी कुछ खास इसके अंदर है नहीं इसके अलावा, ठीक है। और क्रैंक भी उसमें आपको हल्की देखने को मिलती है, ओके। तो माइलेज वगैरह का भाई थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है उससे, बुलेट की भी माइलेज अच्छी है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ओवरऑल बाइकें दोनों सेम हैं। तो यही थी दोनों bullet 350x और ई एस और bullet 350 आपकी नॉर्मल, ठीक है। कौन सी आपको अच्छी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, कौन सी वैल्यू फॉर मनी है आप अपने थॉट्स ज़रूर शेयर करें। अगर आप मुझसे पर्सनली पूछो तो भाई मुझे bullet standard 350 ही सबसे अच्छी लगती है, ठीक है, क्योंकि जब से बाइक आई है तब से बुलेट की सेल्स में कुछ भी फ़र्क नहीं आया है। बुलेट की पॉपुलैरिटी भाई डे बाय डे बढ़ती जा रही है, चाहे उसके अंदर आपको जो है सेल्फ स्टार्ट देखने को ना मिले, ठीक है। तो यही थी ओवरऑल हमारी bullet 350x E S और bullet 350 का कंपैरिजन Royal Enfield का। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।